केंद्रिय मंत्री मंदल ने गरीब परिवारों को निशुलक खाद्यायन उपलब्द करवाने की सूधा अगले वर्ष दिसंबर तक बढ़ा दी है केंद्रिय उपभुगता मामले खाद्याव सार्चुनिक वितरन मंत्री प्योश गोईल ने बताया कि सबसीडी पर खाद्यायन पाने वाले 81 करोड 35 लाख भारतियों को अब मुफ्त अनाच मिलेगा इस पर 2 लाग करोड रुपए का अतिरेक दिखाच जाएगा जिसे केंद्र सरकार वहन करेगी केंद्रिय मंत्री मंदल ने वन रैंक वन पेंशन योशना के तहद पूर्व सैनिकों और पारिवारिक पेंशन भोगियों के लिए पेंशन में सुधार किया है मंत्री मंदल की बैठा के बाद सूचना वप्रसानल मंत्री अनुराग सिंग ठाकू ने बताया कि अब पूर्व सैनिकों और पारिवारिक पेंशन धारकों के संख्या बढ़कर 25,13,000 से अधिक हो जाएगी फिलहाल इन के संख्या 20,60,000 है अनुराग ठाकू ने बताया कि इस पर प्रती वर्ष 8,450 करोड रुपे का खर्च आएगा और संशोधित पेंशन काला पहली जुलाई 2019 से मिलेगा